हम बात कर रहे थे पशुपति पारस की, जिन्होंने मंगलवार को नरेंद्र मोदी मंत्रिमंडल से इस्तीफा दे दिया। पशुपति पारस के पास खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय था। पशुपति पारस ने मोदी मंत्रिमंडल से इस्तीफा की घोषणा तब की जब एक दिन पहले ही बिहार में एनडीए ने लोकसभा चुनाव के लिए सीटों की साझेदारी की घोषणा की। हालांकि अब लोकसभा चुनावों की घोषणा हो चुकी है, इसमें पारस का मंत्री पद से इस्तीफा देना बहुत मायने नहीं रखता। वैसे भी उन्हें इस पद से हटना ही था। पशुपति पारस के लिए सोमवार को ही BJP ने संदेश दे दिया था कि उनके लिए एनडीए में अब जगह नहीं है। BJP ने चिराग पासवान को एनडीए में शामिल किया और उन्हें पांच सीटें मिली है। कहा जा रहा है कि चिराग पासवान ने BJP के सामने शर्त रख दी थी कि या तो उनके चाचा एनडीए में रहेंगे या तो वो। तो देखिए, कुल मिलाकर जहां पे भी नजर घुमाए वहां पर परिवार में राजनीति लड़ाई इस समय चरम पर है।
हाँ, बिल्कुल आपने सही कहा। पशुपतिनाथ जो पारस है, इनके परिवार में लड़ाई, शरद परिवार में लड़ाई, पवार में, ममता बनर्जी के परिवार में लड़ाई, और अभी थोड़ी देर पहले हमने बताया था उद्धव ठाकरे के परिवार में लड़ाई, अब, अब मैं लड़ाई देखिए सब चल रही है डर।
जी। जी। अखिलेश यादव के परिवार में लड़ाई, चारों तरफ।
अब देखिए इसमें मामला क्या बना कि पारस जिस समय, अ, उनका निधन हुआ, अ, जो इनके प्रमुख नेता थे,
जी।
तो उनका जब निधन हुआ, अ, रामविलास पासवान, वो मंत्री रहते थे और उनमें एक खास बात थी, वो जान लेते थे कि राजनीति का मौसम क्या है।
हम्म। मौसम वैज्ञानिक भी कर, राजनीति का मौसम वैज्ञानिक कहा जाता था।
हाँ, राजनीतिक मौसम, तो इसलिए जब होता था तो इसी कारण वो हर जो है सरकार में मंत्री रहते थे, कैबिनेट।
हम्म, हम्म।
अब उनकी डेथ हो गई। ये उनके जो छोटे भाई थे ये उन्हीं की सीट से लड़े थे और उनके पास समय पांच सांसद थे।
जी।
इन्होंने क्या किया उस समय चिराग पासवान ने जब कहा कि नहीं हमको हमको, तो इन्होंने तुरंत एनडीए में जाकर के अपना वो कर दिया, जुड़ाव कर लिया और उसके एवज में इनको प्र-, मंत्री पद भी दे दिया गया, केंद्रीय मंत्री हो गए।
जुड़ाव कर लिया,
अब जब दोबारा बात आई तो चिराग ने, जैसा भी तुमने बताया ना कि उन्होंने कह दिया भाई देखो अगर एनडीए से कहा या तो उनको या हमको।
जी। हम्म।
अब देखा BJP ने कि चिराग पासवान चूंकि रामविलास पासवान के बेटे हैं और उनके प्रति एक सहानुभूति की लहर है और आधार है, तो उन्होंने क्या किया कि सीधे सीधे चिराग पासवान को अपना लिया और इतना ही नहीं किया बल्कि ये कोशिश की कि कुछ सीटें उनको मिल जाए, लेकिन समझौता नहीं हुआ।
जी।
जो जो पांच सीटें थी वो पांच की पांच सीटें चिराग को मिल गई।
जी।
अब दिक्कत क्या हुई कि जब अब ये तो खाली हो गए पारस बाबू, क्या करते, तो पहले तो उन्होंने कहा नहीं नहीं मैं एनडीए में रहूँगा शायद कुछ वो, लेकिन जब उन्होंने देखा कि अब तो ऐलान हो गया अब हमारे लिए कुछ बचा ही नहीं, तो अब उन्होंने इस्तीफा दे दिया, अब अलग राय किए और लालू यादव से संपर्क में आ गए हैं।
हम्म। जी। आ गए। जी।
और, और सबसे बड़ी बात क्या होगी, अभी हम बता दे रहे हैं, सबसे बड़ी बात होगी हाजीपुर सीट, जहां से रामविलास पासवान हमेशा चुनाव लड़ते रहे। अब क्या हुआ, हाजीपुर सीट जो है चिराग को दे दी गई है, तो चिराग वहां से लड़ेंगे। और इन्होंने भी ताल ठोकी कि हम भी वहीं लड़ेंगे क्योंकि हम तो तो अब ये चाचा और भतीजे की लड़ाई हाजीपुर में होगी। अब देखना है कि चाचा बाजी मारते हैं या सीधे सीधे भतीजा बाजी मारता है। तो एक जो है एक माहौल देखा जा रहा है, तो ये इनकी लड़ाई।
बिल्कुल। बिल्कुल, तो पिछले विधानसभा चुनावों में भी हमने देखा था कि किस तरीके से चिराग पासवान लोगों के बीच जा करके अपनी आप बीती सुना रहे थे और इस बार पड़ना जो है वो बिल्कुल पलट गया। वो जो बाजी थी जो चाचा ने चलाई थी अपने भतीजे के खिलाफ, वो उल्टी पड़ते हुए इस बार उनके ऊपर चल गई है और BJP ने पांच की पांच सीटें चिराग पासवान को दे दी हैं। आने वाला वक्त तय करेगा कि चिराग पासवान ने जो बाजी खेली है वो उसमें वो सफल होते हैं या नहीं होते हैं।
नहीं, इसमें एक बात और बता दे रहे हैं, जब विधानसभा का चुनाव हुआ तो इस समय इन्होंने कहा मैं एनडीए के तो साथ हूं, लेकिन जेडीयू के साथ नहीं, वही ये जो नीतीश कुमार है इनके साथ नहीं हूं।
जी। जी।
ये बात को लेकर के और इन्होंने बाकायदे विरोध किया। तो जो आंकड़े आए उसमें ये देखा गया कि नहीं नहीं, इनका एक आधार है और ये जिताने और हराने की हैसियत भी कहीं ना कहीं रखते हैं, कुछ परसेंट वोट इनका है।
मजबूत हैं।
उसी आधार पे BJP ने पारस की जगह पर जो है चिराग को अपनाया।
बिल्कुल, तो BJP ने पहले आका कि इनकी हैसियत कितनी है और इस बार चिराग पासवान को पांच सीटें दे दी हैं। तो देखिए 2024 के लोकसभा चुनाव नजदीक हैं और लगातार उठापटक जारी है। नतीजे बताएंगे कि किसकी होगी इस बार सरकार।